मान लो कि आप कहीं से जा रहे हों और सब भी आप किसी जीव को देखते हैं जिसे कि आपकी सहायता की जरूरत है तो क्या आप उसे अंदेखा करके चलते बनेंगे अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे ही अनमोल पल दिखाएंगे जिसमें जानवरों को हम इनसानों की मदद की जरूरत थी और लोगों ने उनकी मदद भी की इस कुकूर का मूवी प्लास्टिक के डबे में फस गया था और अब तो इसे सांस लेने में भी दिक्कत हो रही थी पर तभी यहां से जा रहे एक साइक्लिस ने इसे देख लिया जिसने इस डबे को इसके मूँ से धीरे धीरे हटा ही दिया जिसके बाद तो यह कुकूर बहुत ही अधिक्स ने से इन लोगों का धन्यवाद कुछ ऐसे करता है अगर आप भी सोचते हैं कि आखिर यह भेडिये कुत्तों में विक्सित कैसे हुए होंगे तो इस भूखे भेडिये के भोजन के प्रती लालसा और हावभाव को देखकर आप थोड़ा दोंदाजा लगा सकते हैं इन जनाब को कार के नीचे बिल्ली का एक छोटा सा बच्चा मिला और अब इस बच्चे को ही एक नया घर मिल चुका है जहां इसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है भारतिय संस्क्रीती हम इनसानों को समस्त जीवों के प्रती प्रेम करना सिखाती है और यही कारण है कि ये महिला इन बंदरों को रोटियां बाट रही है वैसे कि आप लोगों ने ध्यान दिया कि प्रतेग बंदर अपने हिस्से की रोटी लेते ही वहां से दूर चला जाते है कैसा लगेगा अगर आपको स्वतंतरता आपकी आँखों के सामने दिख रही हो पर आप उसे अनेक प्रियासों के बाद भी हासिल ना कर पा रहे हो और शुकर है कि इस व्यक्ति ने एक एक करिन लोमडियों को इस गड़े से बाहर निकाल इनकी जान बचा ली ये हैजोग शरीर में पानी की गमी के चलते सूस्त हो जाता है जिसे के एक इन्सानी दोस्त मिल गया जिसने के इसे धेर सरा पानी पीने को दिया पर शायद ये बेचारा कुछ ज़ादा ही प्यासा था इस नदी में अचानक से जल्सतर बढ़ जाता है जिससे के इसमें बाढ़ अजाती है और ये कुगुर डर के मारे इस किनारे पर शांत खड़ा हो जाता है जिसे बचाने के लिए पहले तो दमकल विभाग ने इसे फंदे में फ़जा कर निकालने का एक बिकार प्रयास किया परंत में ये अधिकारी स्वयमी किसी तरह से इसे उठा कर अपने साथियों को दे ही देता है जब ये वेक्ति यहां से गुजर रहा था तो इसकी नजर इस कुट्टे पर पड़ी जो कि पालतू था डरा हुआ था और इसे हमेशा के लिए यहां छोड़ दिया गया था ये वेक्ति इसका दिल जीतने में सफल हो गया और इसे अपने घर ले आया तो अब आप खुदी देख सकते हैं कि ये कुट्टा इसके बागी जानवरों के साथ कितना खुश है गाए का ये बच्ड़ा यहां किनारे से फिसल गया था और उफंती नदी में गिर गया जो कि शायदी बच पाता अगर ये भारत ना होता और तब ही ये वेक्ति उपर से फिसलता हुआ आता है और इसे किनारे से उपर के और उठाता है और आखिरकार अपने साथी की सहायता से इसे उठा कर बचा ही लेता है वैसे आज की वीडियो में बस इतना ही आपको कौन सा पल सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट में जुरूर बताएं धन्यवाद